हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें study I Q I S Hindi.
नमस्कार, क्विक न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं वीरत दुबे। आइए बात करते हैं भारत के पूर्वी तट पर खोजी गई समुद्री स्लग की नई प्रजाति के बारे में। zoological survey of india यानी ZSI की एक टीम ने Digha, Talasari-Udaypur और उसके आसपास के स्थानों के पास बंगाल की खाड़ी के तट से हेड शील्ड sea slug की एक नई प्रजाति की खोज की है। Melanochlamys bengalensis नाम की यह नई प्रजाति अन्य प्रजातियों की तुलना में एक अलग वंश का प्रतिनिधित्व करती है। ZSI की निदेशिका डॉक्टर घृति बनर्जी ने कहा है कि यह नाम उसके आसपास के क्षेत्र बंगाल की खाड़ी से लिया गया है। इस प्रजाति को पश्चिम बंगाल के Dhamara के पास Digha और कनिका द्वीप के बीच रेतीले समुद्र तटों के अंतर्ज्वरीय क्षेत्र से खोजा गया है। यह जीव शरीर के अंदर खोल के साथ 14 मिलीमीटर तक की लंबाई वाला एक छोटा समुद्री घोंघा है जो एक अकशेरुकीय जीव है। यह काले रंग का होता है और आमतौर पर रेतीले समुद्र तट पर intertidal zone में रेंगता है। समुद्री घोंघे सक्रिय शिकारी जीव होते हैं जो विशेष रूप से अन्य शेल्ड और नॉन शेल्ड समुद्री स्लग, राउंडवॉर्म, समुद्री कीड़े और छोटी मछलियों का शिकार करते हैं। दुनिया भर में इस वंश की 17 प्रजातियां पाई जाती हैं और ये आमतौर पर भारत प्रशांत महासागरीय क्षेत्र के समशीतोष्ण क्षेत्रों से संबंधित हैं और इनका प्रजनन स्पष्ट रूप से नवंबर और जनवरी के बीच होता है। थाईलैंड की खाड़ी से Melanochlamys पैपिलटा के बाद यह वास्तव में दूसरी उष्णकटिबंधीय प्रजाति है। इसका प्रजनन स्पष्ट रूप से नवंबर और जनवरी के बीच होता है, जबकि वितरण पश्चिम बंगाल के बक्खाली से Odisha के कोनिका द्वीप तक लगभग दो सौ पंचानवे किलोमीटर तक देखा जा सकता है। आपको बता दें, zoological survey of india यानी ZSI के शोधकर्ताओं को नई प्रजाति की पहचान करने और पुष्टि करने में लगभग एक दशक का समय लग गया।